हेलो दोस्तों, आज है 6 अप्रैल 2023 और 6 अप्रैल 2023 से जितने भी हरियाणा करेंट अफेयर के क्वेश्चन बनते हैं हम सब इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और साथ ही साथ पिछले और पुरानी हरियाणा करेंट अफेयर का रिवीजन करेंगे और हर क्वेश्चन के बारे में इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ेंगे विद हरियाणा जी के और हरियाणा करेंट अफेयर के साथ में। और आप इस करंट अफेयर की Pdf फाइल को डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, उसको ज्वाइन करके वहां से Pdf फाइल ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के किस व्यक्ति को राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया है? तो यह पदक मिला है ऑप्शन डी रमनीश गिर को। अब जान लेते इसके बारे में। कुरुक्षेत्र जिले के रमनीश गिर जो वर्तमान में संयुक्त निदेशक है सीबीआई के, उनको राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया है। ये भी आपको नोट कर लेना है। अब जिक्र हुआ था दोस्तों राष्ट्रपति पदक का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही में 26 जनवरी 2023 के गणतंत्र दिवस पर हरियाणा के अमिताभ सिंह ढिल्लों को विशिष्ट सेवाओं के लिए राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला है, जबकि 26 जनवरी 2022 के गणतंत्र दिवस पर हरियाणा की ममता सिंह और सुरेंद्र वत्स को राष्ट्रपति पुलिस पदक मिला था। ये भी आपको नोट कर लेना है। दोस्तों मैंने आपके लिए वर्तमान में हरियाणा में कौन क्या है इसके ऊपर एक फुल वीडियो बना दी है विद इंपॉर्टेंट और extra fact with PDF file. और दोस्तों साथ ही साथ जिस बोर्ड व आयोग का जिक्र करेंगे उसके बारे में जानेंगे, उसकी स्थापना कब हुई थी और इसका लिंक नीचे मिल जाएगा, उसकी पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट है इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार राज्य में प्रति 10 लाख आबादी पर कितने जज हैं? तो इस रिपोर्ट के अनुसार हरियाणा में दोस्तों प्रति 10 लाख आबादी पर ऑप्शन डी 12 जज है। अब जान लेते हैं इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार राज्य में प्रति 10 लाख आबादी पर हरियाणा में 12 जज है। अब जिक्र हुआ था रिपोर्ट का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं। प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद की ओर से जारी सामाजिक प्रगति सूचकांक रिपोर्ट में हरियाणा 21वें नंबर पर रहा है। और हाल ही में पब्लिक अफेयर्स इंडेक्स 2022 में हरियाणा बड़े राज्यों की श्रेणी में पहले स्थान पर था, ये भी आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट है हरियाणा सरकार राज्य के युवाओं में उद्यमिता और स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए किस केंद्र की स्थापना करेगी? तो इसके लिए हरियाणा सरकार ऑप्शन ए उष्मायन केंद्र की स्थापना करेगी। अब जान लेते हैं हरियाणा सरकार युवाओं में उद्यमिता और स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए उष्मायन केंद्र या फिर इंक्यूबेशन सेंटर को स्थापित करेगी। अब जिक्र हुआ था उद्यमिता स्टार्टअप, तो इनसे मिलते जुलते कुछ पॉइंट पढ़ लेते हैं। हरियाणा में उद्योगों की ज़रूरत के अनुसार युवाओं को प्रशिक्षण देने के लिए चार कौशल विकास केंद्र स्थापित किए जाएंगे और कहाँ कहाँ पर? दुदौला विश्वकर्मा विश्वविद्यालय में स्थापित किया जाएगा एक, दूसरा फरीदाबाद इंडस्ट्रियल एसोसिएशन में, तीसरा कुंडली औद्योगिक क्षेत्र में और चौथा आईएमटी मानेसर में। ये भी आपको नोट कर लेना है। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के कितने महाग्रामों में स्वच्छता अभियान चलाया जाएगा? तो स्वच्छता अभियान चलाया जाएगा ऑप्शन बी 135 महाग्रामों या बड़े गांव में। अब जान लेते हैं, मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा है कि प्रदेश के 135 महाग्रामों या फिर बड़े गांव में स्वच्छता अभियान चलाया जाएगा। अब इनसे मिलते जुलते कुछ और पॉइंट पढ़ लेते हैं। हाल ही में भिवानी जिले के दुल्हेड़ी गांव का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपनी मन की बात कार्यक्रम में स्वच्छता के लिए इस गांव का विशेष उल्लेख किया था। और शहरी स्थानीय निकाय के स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में हरियाणा पाँचवें स्थान पर रहा था। और स्वच्छ सर्वेक्षण ग्रामीण 2022 के तहत भिवानी जिला देश में पहले स्थान पर था स्वच्छता में। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में भूजल स्तर लगातार गिरने से कितने ब्लॉक डार्क जोन में आ गए हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, तो 36 ब्लॉक डार्क जोन में आ गए हैं। अब जान लेते हैं, हरियाणा प्रदेश के सात हज़ार दो सौ सतासी गाँव में से तीन हज़ार इकतालीस गाँव में पानी की कमी है और हरियाणा में भूजल स्तर लगातार गिरने से 36 ब्लॉक डार्क जोन में आ गए हैं। अब जिक्र हुआ था जल का या पानी का, तो इनसे मिलते जुलते कुछ और पॉइंट पढ़ लेते हैं। हरियाणा सरकार ने जल संरक्षण में योगदान देने वाले किसानों को अमृत क्रांतिकारी मित्र उपाधि प्रदान की है। और हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा हरियाणा वाटर रिसोर्स अथॉरिटी को वर्ल्ड वाटर अवार्ड 2023 से सम्मानित भी किया गया था। अब दोस्तों जो भी हमने पढ़ा उसका फटाफट से रिवीजन कर लेते हैं। हरियाणा के किस व्यक्ति को राष्ट्रपति पदक से सम्मानित किया गया है? तो रमनीश गिर को। नेक्स्ट है, इंडिया जस्टिस रिपोर्ट 2022 के अनुसार राज्य में प्रति 10 लाख आबादी पर कितने जज है? तो 12 है। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार राज्य के युवाओं में उद्यमिता और स्टार्टअप को प्रोत्साहित करने के लिए किस केंद्र की स्थापना करेगी? तो उष्मायन केंद्र या फिर इंक्यूबेशन सेंटर स्थापित किए जाएंगे।
नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य के कितने महाग्रामों या फिर बड़े गांव में स्वच्छता अभियान चलाया जाएगा? तो 135 गांवों में। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में भूजल स्तर लगातार गिरने से कितने ब्लॉक डार्क जोन में आ गए हैं? तो 36 ब्लॉक दोस्तों डार्क जोन में आ गए हैं। अब साथ ही साथ हरियाणा जीके और पिछले हरियाणा करेंट अफेयर का रिवीजन या टेस्ट कर लेते हैं। नंबर वन पर है, अल्हड़ बीकानेर का संबंध हरियाणा के किस जिले से? तो इनका संबंध ऑप्शन सी रेवाड़ी जिले से है। नेक्स्ट है, हरियाणा के पंजाब से अलग होने पर हरियाणा का कुल क्षेत्रफल कितना था? तो ऑप्शन डी पैंतीस पॉइंट अठारह प्रतिशत। नेक्स्ट है, हरियाणा कर्क रेखा से कितनी दूरी पर स्थित है? तो हरियाणा की यह दूरी ऑप्शन बी दो सौ अस्सी से तीन सौ मील दूर है। नेक्स्ट है, श्री भगवत गीता में आहार वन के बारे में उल्लेख किया गया है, यह वन किस जिले में है? तो यह आहार वन दोस्तों ऑप्शन ए पलवल जिले में है। नेक्स्ट है, काउंटी क्लब गोल्फ कोर्स कहाँ पर है? तो golf course option A Mewat जिले में है। नेक्स्ट है, नदियों का नगर के नाम से प्रसिद्ध टोहाना से कितनी नहरें निकलती है? तो यहाँ से दोस्तों ऑप्शन सी पाँच नहरें निकलती है। नेक्स्ट है, हाल ही में हरियाणा के किस जिले का अस्पताल मुस्कान दिशा निर्देशों के अनुसार प्रमाणित होने वाला देश का पहला अस्पताल बना है? तो अस्पताल बना है ऑप्शन डी फरीदाबाद जिले का। नेक्स्ट है, हरियाणा राज्य में कहाँ पर फूलों के लिए उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा? तो फूल उत्कृष्टता केंद्र स्थापित किया जाएगा ऑप्शन ए मोनिमपुर झज्जर में। नेक्स्ट है, हरियाणा सरकार पंडित लक्ष्मीचंद कलाकार सामाजिक सम्मान योजना के तहत कलाकारों को कितने रुपए प्रति माह देगी? तो इस योजना के तहत हरियाणा सरकार ऑप्शन ए दस हजार रुपये प्रति माह देगी। नेक्स्ट है, हरियाणा के किस जिले के पुलिस थाने को वर्ष 2022 के लिए प्रदेश का सर्वश्रेष्ठ पुलिस थाना घोषित किया गया है? तो ऑप्शन सी सोनीपत के सदर पुलिस स्टेशन को। अब साथ ही साथ कल वाली हरियाणा करेंट अफेयर का रिवीजन या टेस्ट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा सरकार द्वारा सामाजिक साहित्य, बहादुरी व शिक्षा के लिए राष्ट्रीय बालिका पुरस्कार किसे दिया गया था? पारुल वशिष्ठ का स्नेह वर्मा को। नेक्स्ट है, हरियाणा मार्केटिंग बोर्ड का चेयरमैन किसे नियुक्त किया गया है? तो इस बोर्ड का नया चेयरमैन आदित्य चौटाला को नियुक्त किया गया है। और दोस्तों वर्तमान में हरियाणा में कौन क्या उसके ऊपर मैंने फुल वीडियो बना रखी with PDF file with important fact, उसे जाकर जरूर देखना, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। नेक्स्ट है, हरियाणा में कहाँ पर राज्य का पहला रिमोट पायलट ट्रेनिंग सेंटर बनाया गया है? तो करनाल में।
नेक्स्ट है, हरियाणा पुलिस की सिपाही मोहिनी ने लखनऊ में आयोजित साइकिलिंग चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? तो गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट है, हरियाणा की किस महिला को दिव्यांग बच्चों की शिक्षा हेतु राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित किया गया था? तो सुमन अग्रवाल को। और दोस्तों अगर आपको किसी भी महीने या साल की हरियाणा करंट अफेयर की Pdf फाइल चाहिए विद इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में एक WhatsApp number मिल जाएगा, उस पर मैसेज करके भी आपको Pdf फाइल मिल जाएगी। लास्ट वीडियो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था, हरियाणा साहित्य व संस्कृत अकादमी का कार्यकारी उपाध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो इसका कार्यकारी उपाध्यक्ष बनाया गया है ऑप्शन सी कुलदीप चंद्र अग्निहोत्री को। और वर्तमान में हरियाणा में कौन क्या उसकी वीडियो जाकर जरूर देखना। आज के लिए आपका क्वेश्चन है, हरियाणा सरकार द्वारा दुग्ध उत्पादक किसानों को दुर्घटना में मृत्यु होने पर कितने रुपए की वित्तीय सहायता राशि दी जाएगी? और दोस्तों जिक्र हुआ था दूध का, तो आर्थिक सर्वेक्षण में इससे मिलता जुलता क्या कहा गया है आपको वही कमेंट करना है। और हरियाणा में चेयरमैन की वीडियो जाकर जरूर देखना दोस्तों, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। और वीडियो देखने के लिए thank you so much.